आठ अगस्त को मरीजों का इलाज देश भर में होगा मुश्किल क्योंकि आठ अगस्त को पूरे भारत में एन एम सी बिल के विरोध में सारे सरकारी एवं प्राइवेट क्लिनिक एवं अस्पताल की सभी OPD और इमर्जेंसी सेवाएं बंद रहेंगी पूरे देश के साथ मिधिलांचल और दर्भंगा में भी मरीजों की जान पर आएगी आफ़त उन्हें नहीं मिल पाएगे चिकित सा सेवा क्योंकि आठ अगस्त को देश भर के डॉक्टर हरताल पर होंगे इंडियन मेडिकल असोसियेशन के दर्भंगा ब्रांच की ओर से अध्यक्ष डॉक्टर बीबी साही और सेक्रेटरी जेनरल डॉक्टर मुहमद इंतखाब आलम डॉक्टर हरीदा मोदर डॉक्टर मनोज कुमार डॉक्टर आमोद कुमार जहा डॉक्टर अभिसेक सर्राफ ड बड़ी मुश्किल खड़ी कर दी है और ऐसे में मरीजों के चिकित्सा करना काफी मुश्किल है हाला कि चिकित्सकों ने यह भी कहा IMA के बैनर तले कि उन्हें हरताल करते हुए काफी दुख हो रहा है लेकिन इसके अलावा उनके पास कोई चारा नहीं है अब सवाल यह है कि 6 अगस्त भीच चुका है 7 अगस्त का वक्त है सरकार के पास भी अगर सरकार सकारातमक बात चीत कर डॉक्ट्रों को मनाने में कामयाब होती है तभी 8 अगस्त को हरताल नहीं हो पाएगी और अगर 8 अगस्त को पूरे देष में हरताल हुई सरकारी और प्राइविट क्लिनिक एवं अस्पताल की सभी ओपीडी और इमर्जन्सी से वाए अगर ठप रहीं तो सवाल बढ़ा यह है कि मरीजों के चिकित्सा आखिर कैसे होगी देश भर में यह हरताल होने के वज़ा से कहीं भी चिकित्सा करापाना संभाव नहीं होगा बताते चलें आपको कि अगर यह हरताल आठ अगस्त को होती है तो यह दूसरी बार ऐसा मौका होगा आजादी के बाद जब देश भर में सभी सरकारी और प्राइविट डॉक्टर हरताल पर रहेंगे 1975 में इस से पहले इमर्जिंसी के दौरान ऐसा समय आया था जब डॉक्टरों ने हरताल कर दी थी और पूरी चिकित्सा वेवस्था को ठप कर दिया था और अगर आठ अगस्त को हरताल होती है 2019 में तो यह ऐसा दूसरा मौका होगा जब पूरे देश भर में चिकित्सा वेवस्था रहेगी ठप पर सही कदम उठाती है हम लोग तो कुछ होंगे आपनों कोई बहुत बहुत धन्वा देंगे पर सबसे बढ़ा सुधार का जड़ुत है जो बिल्स कोर्स इसके बार में बताया कि वोलोगा बिचाहर है कि किसी टेम्बो ड्राइवर को पाईब बना जाए जो की सबब नहीं है इस गरीब देश के लिए इस गरीब जनता के लिए और इस ताचार जनता के लिए यह बहुत ही दुगदाई होगा वसे भी मरते लाते हैं गामी लोग और इस तरह के डॉक्टर लाग डाउन में आ जाएंगे कि उनकी दुगदाई हो नहीं है सबसे पहले हमारी लडाई का तो सबसे पहला मुद्दा है जो जो बंदा हम लोग चाहते हैं वो यह है और दुसरा बंदा जो हम चाहते हैं कि सुप्रिम कोर्ट ने यह दिया था कि जो प्राइबेट मेरिकल कोलेज में जो एक्विशन होते हैं उसमें 85% सीट जो है वो इसका जो फीक अबना चाहिए वो गवर्मेंट रिग्रेट करें ऐसे आईटी समय होता है इसको सुप्रिम कोर्ट में बहुत अच्छे तरीके से ऐसे जोड़ा था कि 85% का जो पैसा होता है 85% जो अगर 25% गवर्मेंट पैसा ले तो जो मेनेजमेंट पैसा लेगा उसमें इतना जाए पैसा होता है कि profit maintenance सब कुछ हो जाएगा इसनिए बोला गया थे कि 75% पैसोर जो जो और उसको आप गवर्मेंट के मुझे पर आने चीज़े कि गवर्मेंट उस सीट को उसका कितना fee structure होगा क्योंकि उसमें घड़ी दोपी जा सकते हैं लेकिन अभी जो NNCB आ लाया उसमें गवर्मेंट के उसको बदल के सुप्रिम के पूर्ट के बदल के 50 परसेंट इसका मतला हुआ कि 50 परसेंट से उन्होंने मनेल्मेंट को दे गया जो कि केवल धनी ही लोग उन्पे जो कि आपको मालूम होगा कि हमारे देश में गड़ीबी और धनी का अरुपात यह है कि देश का 90 परसेंट जो पैसा है वह दसी परसेंट जो घनी लोगों हैं हुनके दिये गरिजमेंट को दसी परसेंट होना चाहिए में मुत्ता तो अभी जो है जिसके दिया हमको मुत मिल्वराई इंदर रहे है जैसा के लोग बुक्यात है कि 8 अगस को तुम इतने भी दब से इस्टाइक पर जाना है सुना इसक आए जो और हाई है एंइंसी पिल गेंजम होना है एंपिल जासा को मालओ पाहल है कि जोगी ऐंपने अगसी आधेमशी को बना है इसे सर्टार्ट ने तोरहां तस में खतम कर दिया, उसका देने एंची बिल लाए, लेकिन एंची बिल जो है, सर्टार्ट ने देला है कि वो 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 शिच्छा के बुल्वा तक करें एंची एजिजुकेशन को या जो की मेटिकल प्रोफेशन है उसको हायर को इलीडी काम करें ने तक कि जो हम लोगाने डॉक्त रेक्टर ने चोर्ट धियूंडे ने जो बिल को देखा दे गा रहा है कि जो है कर सकता है चीजा जो इसे मुढ़ फिया सकता है है झाट जाम जाने के हम खतार है दुस्ता जो है Section 50-51 है, जो Section 50-51 में जो ये किया गया है कि वो 50% सीट जो है, Private Medical Correction उनको ये कर दिया है कि वो उसकी जो फीस जो है वो फुती इनाड़िज कर दिया है, मतले कि वो फुर्ट जी आ गया है कि वो सिप अमीर के बचे ही पुपड़ सके, करीब के बचे जो है Medical Education नहीं ले सके, पहले लिए था कि 85% सीट पर गोवर्मेंट का नियंतर मतला था, लिए गोवर्मेंट ने उसको घटा के 50% कर दिया, 50% जो है Private Medical Correction का पुझी कर दिया कि आप उसको भी पनवाना हो आपीस रखिये, ओसमें जो यनि को सिक्सा को दो तरीके पाट दिया है, यापीरों के लिए खडीब के इंदब इंदंब कर दिया है, जो कुछ नहीं जाते ही वह इसके वी लोगों सभी गिश्रकार से वां करते हैं हैं, अधिए आ और जो इनधनी ने ऑन छ very सो क्भी में किया जा है, इसक 1 डाइडल य 먹는 सरकारक के पास नहीं है क्या कर readiness कि दवादेगा के वन डायडियर्य आपे टांतित की दवा देगा यह कि प्रेण तुमर की दवादेगा यह उन नहीं करने कि ब्रेंट लेट उन्मर मा रडंद थेरा कि ब्रेंड नोई प्रेंग Corn diz 75 पर उसकी तब मिनिमम् ट्राइटेडिया तो ट्रैक्टिस मेडिसिन, और अपकर रहे हैं कि हम छे महिना पर आएंगे, तो हमारे क्या पाउंडर हो, हमारे ड्राइबर हो, हमारे लैब में काम करने वाले हो, और उटको हम लिमिटेड लाइसेंस देगे, जो पूल भाहुना थी, MCI जो एक समय असानिक संस्ता थी, और ऐसा ही नहीं, बर्ण में भी MCI को माना जाता है, और सारे देशों में, MCI जोरा दीगे टिग्रियों को नहीं संबाद किया जाता है, जो बाकी देशों का है, उसको आपने खत्व कर रहा है, उससे कोई मान दूने इडा जाएगा, और हम फिर स्वासन तीछे चले जाएगे, जब ऐसे ही डोग अमारे आद्मियों की चिकित्सा मेवस्ता देखने लगेगे। तुसरा, भविष में क्योभी डाक्टर बनना चाहने है, उसके बन पाएगे। करती थी, जो चिकित्सा सिक्षा को रिगुलेट करती थी, उसके इस्टेंडर को बनाने के लिए, उसको मेंटेन करने के लिए, कि देश में अच्छे चिकित्सा बने, बने, इस कारण काम किया करती थी. उसके बने, सरकार ने यह आरोप लगाकर कि यह संस्ता फ्रस्ट हो गई है। उसको पटाने का जास्तिया, और उसके जवब पर एक नया, एनमसी बिल लाया गया। और वह आरोप जो है, जो एनमसी आई पर लगा था, वह सिप्याई से प्रूब भी नहीं हुआ, कि यह संस्ता फ्रस्ट है। और उसके यह आरोप लगाया कि देश में डास्टरों की चंख्या कम होते जाएं। पस्थित आईब क्या फ्रस्ट, सचिव, मेरे सीदिया, और मेरे लेक्टोरी कुगिया और मेरे जाएं। मैं यहार जक दिये करें से आया हूं। उवरमा हूं इन फ्रस्ट च्राइक कर रहते हैं इस दो वरी के बाद उनएक्ष strive कोई क्यां इस फ्रस्ट इसेटिक हैं, यह आठ तारिक सीफ नहीं है, इसे आठ तारिक सीर फिर होना है। भी यह लगारी हमारी लडाहि नहीं है, यह लडाही हमारी सोसाइटी में लिए हैं, आप सब के लिए बहुत common example है कि लोग छोट लगाते हैं बाहर में इलाज कराते हैं जिसका कोई untrained आधिनी इसका इलाज करता है जिसका इलाज बहुत आसानी से ठीक किया जा सकता था जिस मरीजों को एक बच्चा है करुणी में चोट लगे उसको छोटा सा फ्रैक्चर हुआ उसको सही इलाज नहीं मिला और वो जिन्दिगी बड़ बच्चा अपना हाथ सीधा नहीं कर पाता है बात मैं आप कितनी वह अच्छे इसको इलाज की सुईधा क्यों नहीं करता है कहीं न कहीं हमारी बंधु हम लोग का इस मामले में साथ दे हैं सोसाइटी में यह जागरुता पहलाएं कि क्यों हम यह लड़ाई लड़ रहा हमारे लिए नहीं लड़ाई लड़ रहा हमारी सोसाइटी अच्छी हो हमारी चिक असे फ्रणाली जो है वह अच्छी हो इसके तीन-चार पहली बात तो यह है कि प्रशासनिक विशाय नहीं है प्रशासनिक विशाय नहीं है किसी के नियमों के द्वारा संचालिक होता है किसी के मन मर्जी से ड्याटर भी जो द्वाई लिखते है वो भी अपने मन मर्जी से नहीं लिख सकते मरीज भी जो इलाज कराते हैं वो भी अपने मन में द्वाया सुखिया ऐसा नहीं कर सकते ना सरकार इसलिए अपनी मन मानी कर सकते है ये प्रकृतिके नियमों के तहद एक तख्रीकी विशाय है और इसकी जो गवर्निंग बॉडी है इसमें राज्यों को 6 मेंबर दिये गए हैं तो रोपेशनल वेसिस के और 5 मेंबर मेडिकल प्रोफेशन से चुने जाएंगे अलांकि ये कहा जाता है कि उसमेंसे 21 मेंबर जो होंगे वो सरकार के तरफ से नामित होंगे बर वो डाक्टर जो सरकार के कार्मिक होंगे, सरकार के इंप्लॉई होंगे वो स्वतंत्र नहीं होंगे वर्तपान में जो Medical Council of India है ती वर एक स्वतंत्र समयधानिक समस्ता थी जैसे हमारा एलेक्शन कमीशा है और उसके प्रतिनिदी चुने हुए जाते थे यहां पर चुने हुए प्रतिनिदी केवल पांच है बाकि असी प्रतिशत नामित प्रतिनिदी खुए तो प्रतिनिदी चुने थे नेदी है सरकार की जो प्राइवेट वां का मेनेजमेंट होगा उसका सारा पीस का सब्ची करने पहरण प्राइवेट मेटिकर कॉलेज ही करें तो एक बहुत बिचित रस्ती पाइदा हो जाएगी धेरे-धेरे हम लोग बिरोध करते हैं कि गरीब और एमीर के पीछ में स्वार सुनिधा का कोई भी अंतरत नहीं होना से हैं हम लोग बिरोध करते हैं कि हम लोग का जो MCI का जो पाले एक कंस्वेशनल एक बोड़ी था उसको बदल के अभी NMZ किया गया है कि NMZ से बिरोध नहीं है लेकिन एक सही प्यक्ति चुने हुए प्यक्ति को NMZ में प्रतिने निर्थ मिले हम सरकार से हम लोग मांग करते हैं कि प्लीज आप एमेंटमेंट लाइए पर लशिला रूप अपनाईए और डॉक्टर और मरीज के हित के लिए आप इस तरह से कुछ कड़न उठाएए ताकि हम लोग भी संतुष्ट हैं और ये जो हम लोग जाने वाले हाट तारीखो नेशनल वाइट पुरा स्ट्राइक पर उसे पहले जबी समाधान हो जाता है सरकार से तो हम लोग उसमें बहुत जादे खुश होंगे जाना भी नही है उन्हों का भी मन बाढ़ काफी दूख ही है कि हम लोगे स्ट्राइक कर रहे हैं इसमें इमर्जंसी जबावी परवाइच होने वाला है ये काफी दूख की बात है मानवता के भी एगेंस्ट है लेकिन सरकार के संपर्क में निरंतर रहने के बादू थी हमारे जन प्रतिनि का पार इस डंग से नहीं माना गया इसलिए हम लोग मद्बूर हो करके अपने कुछ दिमांड को सरकार के सामने रख रहे हैं